नमस्कार, news4Nation देख रहे हैं आप और मैं हूं शुभी आपके साथ। bihar में कड़ाके की ठंड के साथ ही मंत्रिमंडल के विस्तार को लेकर सियासी पारा चढ़ता ही जा रहा है। एक तरफ जहां कल ये खबर आई कि जल्द ही मंत्रिमंडल का विस्तार होगा और इतना ही नहीं, ये भी कहा गया कि आज के दिन ही मंत्रियों के नाम पर मुहर लग जाएगी, लेकिन इन सब के बीच अचानक से मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जदयू कार्यालय पहुंचे और वहां पर उन्होंने साफ कर दिया कि कल नहीं बल्कि कुछ आने वाले दिनों में मंत्रिमंडल का विस्तार जरूर हो जाएगा। इतना ही नहीं, अगर हम भाजपा की बात करें तो भाजपा कोटे से जो भी मंत्री होंगे आज उनके नाम पर मुहर लग जाएगी, इस बात की तलब लगातार की जा रही है। इसके अलावा क्या कुछ खबर है आपको बताते हैं। भाजपा के राष्ट्रीय नेतृत्व ने bihar में कैबिनेट विस्तार के लिए भावी मंत्रियों की सूची की तलब की है। चर्चा है कि आज नीतीश कैबिनेट में भाजपा कोटे के शामिल होने वाले नए मंत्रियों के नाम पर अंतिम मुहर लग जाएगी। इसके बाद एक दो दिनों के अंदर ही कैबिनेट विस्तार हो जाएगा। bihar भाजपा अध्यक्ष डॉक्टर संजय जायसवाल और संगठन महामंत्री नागेंद्र नाथ सोमवार की शाम दिल्ली गए हैं। भाजपा के शीर्ष नेतृत्व की मुहर के बाद नए मंत्रियों के नाम की सूची उप मुख्यमंत्री तारकिशोर प्रसाद और भाजपा अध्यक्ष डॉक्टर संजय जायसवाल मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को सौंप देंगे। भाजपा के वरिष्ठ नेताओं के अनुसार दो तीन दिन के अंदर कैबिनेट विस्तार प्रस्तावित है। हालांकि अंतिम रूप से तारीख तय नहीं। अहम यह है कि अभी यह भी तय नहीं हुआ कि भाजपा और जदयू से कितने कितने नए मंत्री कैबिनेट में शामिल होंगे। अनुभवी के बाद अब भाजपा युवा नेताओं को सरकार में नेतृत्व देकर निखारेगी। हालांकि कैबिनेट विस्तार के कुछ वरिष्ठ नेताओं को मौका मिल सकता है। भाजपा कोटे से राज्यपाल के मनोनयन कोटे वाले एम एल सी प्रत्याशियों के नाम पर पार्टी निर्णय कर सकती है और भाजपा के शीर्ष नेतृत्व ने ऐसे नेताओं की सूची पार्टी के प्रदेश नेतृत्व से मांगी है। तो आपको बता दें कि मंत्रिमंडल विस्तार को लेकर फिलहाल कयासों का बाजार गर्म है। लगातार इस बात की चर्चा bihar के सियासी गलियारों में हो रही है कि आखिर कब मंत्रिमंडल का विस्तार होगा और इसी कड़ी में कल अचानक ही जदयू कार्यालय पहुंचकर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने इस बात का बयान दिया कि कल नहीं बल्कि आने वाले कुछ दिनों में मंत्रिमंडल का विस्तार जरूर हो जाएगा। और साथ ही साथ फिलहाल की जो खबर है वो यही है कि भाजपा कोटे से जो भी मंत्री होंगे उनके नाम पर मुहर आज लगा दी जाएगी दिल्ली में और उसके बाद ये पूरी सूची उप मुख्यमंत्री तारकिशोर प्रसाद और मुख्यमंत्री के हाथों सौंपी जाएगी। इतना ही नहीं, मंत्रिमंडल में कुछ नए और युवा चेहरे भी शामिल हो सकते हैं, इस बात के भी कयास लगाए जा रहे हैं। छोड़े जाते हैं आपको नीतीश कुमार के उस बयान के साथ जहां उन्होंने कहा था कि मंत्रिमंडल का विस्तार आज नहीं बल्कि आने वाले कुछ दिनों में होगा।